स्वागत है आप सभी का EDUCATION OF AYURVEDA में। आज फिर से आप सभी के बीच में रसशास्त्र की जो एमसीक्यू भाग सात है उसको लेकर के आप सभी के बीच में है। जैसा कि आप सभी को पता है कि जो भी रसशास्त्र की जो सीरीज़ आप सभी को दी जा रही है बहुत ही महत्वपूर्ण है और हम बार-बार कह रहे हैं कि सभी राज्य के जो भी स्टूडेंट जो हैं आयुर्वेद से भर्ती परीक्षाओं की जो तैयारी करना चाहते हैं उनके लिए प्रश्न जो है एक तरह से बहुत महत्वपूर्ण है। चाहे आप किसी भी राज्य के हों, रसशास्त्र विषय जो है एक तरह से महत्वपूर्ण होता है। तो हमने छः भाग जो है कंप्लीट कर लिया और आप सबकी रिक्वेस्ट थी कि थोड़ा सा प्रश्नों का जो क्रम है बढ़ाया जाए, थोड़े से प्रश्न ज़्यादा किए जाए, तो उसी तरह के प्रश्न लेकर के आप सभी के बीच में है। तो बिना समय गंवाए प्रश्न को लेते हैं। पहला प्रश्न जो है इस जो सब्जेक्ट है उसका पहला प्रश्न इसमें है, दोला यंत्र का प्रयोग करते हैं। दोला यंत्र किस लिए प्रयोग में लिया जाता है? तो दोला यंत्र का प्रयोग आप अगर डिटेल में क्लास अगर किए होंगे तो आपको पता होगा कि दोला यंत्र का प्रयोग जो है स्वेदनार्थ किया जाता है। स्वेदन करने के लिए दोला यंत्र का प्रयोग किया जाता है और इसमें जो है धातु उपधातुओं का स्वेदन किया जाता है। तो स्वेदनार्थ जो है दोला यंत्र का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो अगर पूछा जाए दोला यंत्र का प्रयोग क्यों करते हैं, तो स्वेदन के अनुसार स्वेदन करने के लिए ही दोला यंत्र का प्रयोग किया जाता है। आप अगर प्लेलिस्ट में जाएंगे तो यंत्रों के ऊपर का जो टॉपिक है रसशास्त्र में जो यंत्र विशेष है उसमें हमने दोला यंत्र को भी बता रखा है, यूट्यूब पे भी मिल जाएगा। और बाकी जो स्टूडेंट हमारे ऐप पे क्लासेस कर रहे होंगे उन्हें डिटेल में क्लास के अंतर्गत दोला यंत्र के बारे में बताया भी गया होगा। अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि भल्लातक तैल का निष्कर्षण करते हैं। भल्लातक जो तैल है उसका निष्कर्षण किससे करते हैं, करने का जो है निष्कर्षण किससे किया जाता है? तो भल्लातक तैल का निष्कर्षण जो है पाताल यंत्र द्वारा, पाताल यंत्र द्वारा किया जाता है। मतलब कि पाताल यंत्र से भल्लातक तैल का निष्कर्षण करते हैं, ठीक है। उसी तरह से अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि रौद्र यंत्र क्या है। यह जो शब्द है ना बार बार आ रहा है, रौद्र। तो रौद्र यंत्र क्या है, रौद्र यंत्र किसे कहते हैं, रौद्र यंत्र है क्या? तो रौद्र यंत्र धूप में रखे यंत्र को रौद्र यंत्र कहते हैं। न ही डमरू यंत्र को रौद्र यंत्र कहा जाता है, न ही दोला यंत्र को, न ही स्वेदन यंत्र को। धूप में रखा जो यंत्र है उसे ही रौद्र यंत्र कहते हैं। क्या कहते हैं? रौद्र यंत्र, ठीक है। अब अगला प्रश्न देखते हैं।
अगला प्रश्न कह रहा है कि रसेंद्र चूड़ामणि के अनुसार यंत्रों की कुल संख्या है। अब ये नहीं कि आप ये समझिएगा कि नहीं रसशास्त्र में बस कुल यंत्र, ऐसा नहीं, बस इन जो रसविद हैं उनके अनुसार, तो रसेंद्र चूड़ामणि के अनुसार यंत्रों की कुल संख्या रसशास्त्र के अंतर्गत कितनी बताई गई है? तो रसशास्त्र के अंतर्गत यंत्रों की कुल संख्या जो है तीस बताई गई है। कितनी बताई गई है? तीस। तो रसेंद्र चूड़ामणि के अनुसार यंत्रों की कुल संख्या जो है तीस बताई गई है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न कह रहा है कि रस रत्न समुच्चय के अनुसार वर्तुल खल्व, वर्तुल खल्व की लंबाई बताई गई है। वर्तुलाकार या वर्तुल खल्व जो है वह कितना लंबा होता है, वह रस रत्न समुच्चय में कितना बताया गया है? तो उसकी लंबाई जो है बारह अंगुल बताई गई है। कितनी बताई गई है? बारह अंगुल। याद करने वाला प्रश्न है। अब कई जगह जो है आपको अलग-अलग एमसीक्यू के विभागों में हमने प्रश्न जो है होमवर्क टाइप का भी दिया है पूछने के लिए कि नहीं आप बताइए कि क्या जवाब होगा। तो कुछ ही विद्यार्थी जो हैं जो पढ़ रहे हैं रेगुलर वो आंसर बताते हैं, बाकी कुछ लोग नहीं बताते हैं। तो ऐसा मत कीजिए, आप सभी लोग प्रश्न जो है देख करके उत्तर ढूंढने का प्रयास कीजिए। सब हम ही बता देंगे तो फिर आप कुछ प्रयास नहीं करोगे, इसलिए प्रश्न पूछे जाते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि अधःपातन यंत्र उपयोगी है। अधःपातन यंत्र किस लिए उपयोगी है, क्या किया जाता है अधःपातन यंत्र से? तो अधःपातन यंत्र जो है हिंगुलोत्पारद के लिए, हिंगुलोत्पारद मतलब कि पारद को हिंगुल के साथ शुद्ध करने के लिए भी प्रयोग में लिया जाता है। और उसके अतिरिक्त जो है, एक सेकेंड, तो हिंगुलोत्पारद की बात कर रहे थे, अधःपातन यंत्र उपयोगी है किस लिए? तो हिंगुलोत्पारद के लिए भी उपयोगी है और उपयोगी है पारद संस्कार के लिए भी, मतलब कि हिंगुलोत्पारद के लिए भी उपयोगी है और पारद संस्कार के लिए भी उपयोगी है, इसलिए ये डी वाला सही हो जाएगा, ए व बी दोनों के लिए। तो अधःपातन यंत्र उपयोगी किस लिए है? हिंगुलोत्पारद के लिए भी और पारद संस्कार के लिए, तो दोनों के लिए उपयोगी है। अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि विद्याधर यंत्र को कहते हैं, विद्याधर यंत्र को और क्या कह सकते हैं? तो विद्याधर यंत्र को कोष्ठी यंत्र भी कहते हैं, क्योंकि यह कोष्ठी आकार का होता है, कोष्ठ के आकार का बनाया गया होता है, इसलिए इसे कोष्ठी यंत्र भी कहते हैं। अगला प्रश्न लेते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है दोला यंत्र में स्वेदनार्थ पोटली तली से होनी चाहिए। अब देखिए यहाँ पे पूछने का मतलब यह है कि जो दोला यंत्र है तो स्वेदन किया जाता है दोला यंत्र में, तो इससे आपको डायरेक्ट पता चल रहा है कि दोला यंत्र जो है स्वेदन के लिए प्रयोग में लिया जाता है। एक चीज और कह रहा है कि पोटली, पोटली कहिए या पोटली कहिए, जो दोला यंत्र से लटकाई जाती है, तो दोला यंत्र से पोटली तली से होनी चाहिए। जो दोला यंत्र में जो पोटली लटकाई जाती है वो तली से कितना ऊपर होना चाहिए, ठीक है, कितना ऊपर होना चाहिए आचार्यों के अनुसार पूछा गया, तो दो अंगुल ऊपर होना चाहिए। कितना अंगुल ऊपर होना चाहिए? दो अंगुल, जिससे दोलन अच्छी तरीके से हो सके। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न कह रहा है कि रस रत्न समुच्चय में मूषाओं की संख्या है, मूषा जिसमें धातुओं को गलाया जाता है, तो मूषाओं की जो संख्या, बस इसमें पूछा जा रहा है कि रस रत्न समुच्चय में मूषाओं की संख्या कितनी है, तो मूषाओं की संख्या सत्रह बताई गई है रस रत्न समुच्चय में, ठीक है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न कह रहा है कि शोधनार्थ एवं सत्वपातनार्थ प्रयुक्त मूषा है, मतलब कि ऐसी मूषा जिसमें शोधन भी हो जाए सत्वपातन भी हो जाए, ऐसी कौन सी मूषा है? तो ऐसी मूषा जो है गोस्तनी मूषा है। गोस्तनी मूषा क्या कार्य करती है? शोधन का भी कार्य करती है और सत्वपातन का भी कार्य करती है। तो दो उद्देश्य हैं इसके, जो शोधनार्थ जो सत्वपातनार्थ का जो कार्य है वो गोस्तनी मूषा द्वारा किया जाता है। जैसा कि आप सभी लोग कह रहे थे कि संख्याओं की, जो प्रश्नों की संख्या है बढ़ाई जाए, तो संख्या बढ़ चुकी है, आप देख सकते हो। अगला प्रश्न जो है देखते हैं। अगला प्रश्न कह रहा है कि निर्वक्त्र मूषा है, निर्वक्त्र, निर्वक्त्र मूषा किसे कहते हैं? तो निर्वक्त्र मूषा जो है गोल मूषा को निर्वक्त्र मूषा कहा जाता है। निर्वक्त्र मूषा गोल मूषा होती है। मूषा किस कार्य में लिया जाता है? कई बार बताया गया है, अभी हमने फिर बताया है कि मूषा जो है ज़्यादातर धातुओं के गलाने के लिए प्रयोग में लिया जाता है। अगला प्रश्न कह रहा है मूषा का पर्याय है, मूषा का पर्याय, मूषा की पर्यायवाची मिलता जुलता शब्द क्या है मूषा का? तो मूषा का पर्याय जो है वनह्री मित्रा है। क्या है? वनह्री मित्रा। आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं वनह्री मित्रा, ऐसे कई जगह इस तरह भी मिल जाएगा। तो वनह्री मित्रा मूषा का पर्याय, मूषा को वनह्री मित्रा भी कहते हैं। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न कह रहा है खरपर सत्वपातन के लिए किस मूषा का उपयोग किया जाता है? खरवर सत्वपातन मतलब खरपर जो सत्वपातन किया जाता है, खरपर का जो सत्वपातन किया जाता है, सत्वपातन करते हैं, तो वह किस मूषा के लिए निर्दिष्ट, आचार्यों ने किस में निर्देश दिया है कि खरपर का सत्वपादन किस में करना चाहिए? तो वृंताक मूषा में। किसमें? वृंताक मूषा में खरपर का सत्वपातन करना चाहिए। अगला, अगला प्रश्न कह रहा है, मूषा का कुमुदी पर्याय। मूषा को कुमुदी भी कहते हैं, ठीक है। तो ये चीज भी पता चला कि कुमुदी, कुमुदी जो है मूषा का पर्याय है। तो मूषा का कुमुदी पर्याय किसके अनुसार बताया गया है? तो मूषा का कुमुदी पर्याय जो है वह आकृति के अनुसार बताया गया, मतलब कि कुमुदी मूषा जो है कुमुदी की तरह होती है। कुमुदी कहते हैं कमल के जो कली है उसकी तरह से एक तरह से उसकी संरचना होती है, इसलिए उसको आकृति के अनुसार कुमुदी पर्याय दिया गया है। अगला प्रश्न लेते हैं, अंतिम प्रश्न है इस भाग का, जो कि कह रहा है रस कामधेनु के अनुसार मूषा की संख्या है। यह प्रश्न का उत्तर जो है आप सभी बताएंगे, और हम सभी प्रश्न जो है पूछते हैं तो उसका उत्तर भी आपसे अपेक्षा रहती है कि नहीं आप बताओगे ज़रूर, तो इसलिए आप मेहनत कीजिए, थोड़ा सा उत्तर अपने तरीके से पता कीजिए ताकि आपको खुद याद रहेगा, ठीक है। तो जो लोग चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और बार-बार कह रहे हैं कि सभी जो आयुर्वेद से रिलेटेड जो भी भर्ती परीक्षाएं हैं हमारे द्वारा बहुत ही बेहतरीन तरीके से हमारे ऐप AyurBhaskar App पे तैयारी कराई जा रही है। तो आप वहां से जल्दी से जल्दी अगर आप आयुर्वेद फार्मासिस्ट की तैयारी कर रहे हो, आयुर्वेद नर्स की तैयारी कर रहे हो और अभी तक आपने कोर्स परचेज नहीं किया है, क्लासेस लेने के लिए theory classes, detail classes, test series वगैरह के लिए अगर आपने क्लासेस नहीं ली है तो आप जल्द से जल्द क्लासेस ज्वाइन कर लीजिए। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।